इस वक्त बड़ी खबर आ रही है चुनाव आयोगी से मिलेंगे 17 विपक्षी दलों के नेता मिलेंगे विपक्षी दलों ने फिर से बैलट पेपर की मांग की है EVM को असुरक्षित बता रहे हैं विपक्षी दल इसवक्त की बड़ी खबर EVM को असुरक्षित बता रहे हैं विपक्षी दलों के नेता चुनाव आयोगी से मिलेंगे और EVM को असुरक्षित बता रहे हैं ये विपक्षी नेता चुनाव आयोक से 17 विपक्षी दलों के नेता मिलेंगे एक बद फिर से उन्होंने बैलेट पेपर की मांग की है उनको लगता है कि EVM की जो मेशीन है वो असुरक्षित है और हमारे साथ हमारे समवादाता इंदरसेन जोड़ चुके हैं उनसे बात करते हैं इंदरसेन क्या जानकारी मिल पा रही है अगर देखे शिखा बता दो कि EVM को असुरक्षित एक बार फिर बताया है विपक्षी दलों के जो सुत्रा नेता है वो जो है इंदरसेन हर बार ये रहता है कि EVM को जो है असुरक्षित बताया जाता है विपक्षी दलों जो होते हैं हमेशा यही राग अलाबते रहते हैं कि EVM सुरक्षित है और एक बार फिर से ये मांग उठी है तो क्यों ऐसा होता है अनिश्चित रूप से लगातार EVM विवादों में रही है कहीं कभी अगर चुनाओ देख लिया जाए तो हमेशा EVM के उपर सवालिया निशान खड़ा होता है शिखा लेकिन जो 17 दलों के विवक्षी नेता है वो अब चुनाओ आयोग से मिलेंगे और बैलेट पेपर से चुनाओ कराने की वो मांग करेंगे तो अब ये निर्वर करेगा कि जब 17 दलों के जो नेता है वो जब चुनाओ आयोग से मिलेंगे तो चुनाओ आयोग की क्या कुछ परकिरिया इस पूरे मामले पर रहेगी और किस तरह से चुनाओ आयोग उनकी मांगों को देखता है ये अभी देखना देल चास बोगा शिखा